यूपे के जनपद आई बरेली में तेज़ जफतार का कहर थमने का नाम नहीं ले रहा है। जनपद में गने कोहरे की कारण आई दिन सड़काजसों में जाफा होता दिख रहा है। एक ऐसे ही मामला प्रकाश में आया है जहां गने कोहरे के कारण एक कीवक को अपनी जान गवानी पड़ी मामला सरीनी कोत्वालियक शीत्र के अंत्रियर सराय बैरीहा खेडा चुराहे का है जहां शनीवार के सुभा 9 बजे टेज़रफतार च्रक ने एक बायक सवार युवक को जोरदार टक्कर मार दी जानकारे के मताबिक बायक सवार युवक सूरज सिंग ग्राम दुधवन का रहने वाला है जो की कनकापुर गाउं से अपने घर दुधवन आ रहा था और जैसे ही वह सराय बेरिहा खेडा चुराहे पर पहुंचा कि तभी लालगन से रालपूर की तरफ जा रहे तेज़ अफतार च्रक ने लापरवाही बर्त दे हुए जोरदार टक्कर मार दी जिसे बाइक सवार मौके पर ही दर्दनात मौत हो गई वही स्थानियों ने ततकाल घटना की सुचना पुलिस को दी सुचना मलते ही मौके पर पहुंचे थानाध्यक्ष सरेनी रवेंद्र सिंग ने परीजनों की माजूदगी में शवकों कबजे में लेते हुए पोस्ट मार्चम के लिए गटनासल से फरार हुए च्रक्व चालक की धरपकड में जुट गए हैं थानाध्यक्ष की मुस्तहरी से च्रक्व गटनासल से कुछी दूरी पर रालपूर के पास रामपूर मोड से हिरासत में ले लिया गया लेकिन इस बेच चालक भागनी में काम्याब रहा फिलाल पुल इसवार रहा था उधर से लेका रहा था तरक दे जा रहा था रालपूर लालकंसल से रालपूर और बाईकशवार भाईकशवार है वह रहा था धर सगटनाव के सामने हुए है क्या ना मैं आपका लोकेश कुमार सिंग काँ रहने वाला हूं क्या घटना होई यह सुचना मिली कि मेरे गाउं का ही सूरत सिंग सनाफ राजनास सिंग वो लाल गन से दुद्वन के लिए आ रहे थे तेहीं सराय वेरियाक पास एक ट्रट जो है अन्य अंत्री ट्रट ने उसक अन्य आनस पार उसकी मौट है मौके पर ही मौट है हम लोगों को सूचना मिली को हम पूरे गाउं पर इकठा हो के आए प्रसासन ने हमारा से उख किया है क्या नाम है अपका तहीरा सिंग कहा रहते हैं तो आपको सूचना कैसे मिली है अच्छा क्या सोचना मिली आपको यह सोचना मिली कि हमारे मतलब भाई का एक्सिदेंट हो गया जी तो तहरीर दी धाने में पुलिस को